Dear students, welcome to Gates Measures, आज की इस वीडियो में explain करने जा रहा हूँ Operator Presidents and Associativity in Python जब भी हम Python के अंदर operators को जब भी हमार पास expressions दी होते हैं उनको जब हम solve करते हैं तो उनकी अंदर operators की presidents को दिमाग में रखना बहुँ जरूरी है और उनकी associativity को भी दिमाग में रखना बहुँ जरूरी है क्योंकि इसके उपर काफी questions आपके interviews में या फिर college university exam में या फिर competitive exam में पूछे जाते हैं जो आप easily solve कर सकते हो तो यहाँ पे देखो मैंने एक simple सा table है यहाँ पे बनाया है इस table में आपके arithmetic operations, shift operations, logical operations जो main main operations है वो सारे mention की हुए है और इनकी associativity में बाद में बताऊंगा अभी पहले precedence बता रहा हूँ तो precedence कैसे है इसकी precedence सबसे ज़्यादा है parenthesis की फिर नीचे नीचे जैसे से हम नीचे जा रहे हैं तो precedence मेरी कम हो रही है जैसे देखो मुझे यहाँ पे solve करना है 2 plus 3 into 4 जैसे simple सा question है, simple सा expression है 2 plus 3 into 4 अब यहाँ पे दो तरीके हैं या तो पहले 2 plus 3 into 4 कर लो या फिर 3 into 4 plus 2 कर लो तो दोनों में ही आपको लगेगा कि सर सही तो है लेकिन ऐसा नहीं होता आपको precedence को दिमाग में रखना बहुत जरूरी है तो यहाँ पे मेरे पास एक क्या है plus और दूसरा मेरे क्या है star तो star की precedence plus से जाला है क्योंकि star उपर है तो हमने क्या करना है पहले star को solve करना है तो यह क्या हो गया 12 और फिर हमने क्या करना है plus करना है 14 आगया अगर आप उल्टा कर देते तो यह नहीं पहले क्या जाता है फाइव और फिर क्या हो जाता है इंट्टू 4 करोगे तो 20 तो यह आपका रॉंग है इस इस राइट तो यह दिमाग में रखना operator की presence बहुत ज्रूरी है ऐसी एक और example आपको देता हूँ एट्स पोज मैंने यहाँ पर लिख दिया false and false or true ठीक है यह बैंने किया अब इसको भी दो तरीके है यहाँ पर मैं एक तो क्या कर सकता हूँ पहले false and false को करता हूँ तो क्या आएगा false और फिर मैं और true कर देता हूँ तो answer मेरा क्या आएगा यहाँ पर एक तरह से true आजेगा क् false और true के case में क्या answer आजाएगा true लेकिन अगर मैं पहले false और true को कर देता हूँ तो मेरा answer क्या आएगा यहाँ पर true और फिर इस true को मैं end कहूंगा false है तो मेरा answer क्या आजाएगा false तो यह नहीं answer जो है चाहे even दो ही values are true और false तब भी आपका answer change हो सकता है तो देखो अगर हम यहाँ पर बात करें मेरे पस logical यहाँ पर end है logical हो रहा है तो दोनों में से किसकी present जाद है उपर कोन है end तो यानि end को पहले करना पड़ेगा तो end को अगर पहले करेंगे तो यानि false and false को पहले करेंगे answer क्या आएगा मेरा false और फिर हम इसको और के साथ करेंगे तो और जब हम करेंगे false और true के बीच में और तो answer मेरा क्या हो जाएगा true ठीक है न तो दूसरे case में answer false आ रहा था तो यही चीज़ जो है वो आपको दिमाग में रखनी है operator की precedence तो parenthesis सबसे ज़्यादा इस तरीके से हम लोग जो है वो perform करते है दूसरा यहाँ पर case क्या आता है दूसरा आता है associativity का जैसे example के तोर पर मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ 2, exponentiation 3, exponentiation 2 ठीक है तो यह मेरा क्या है exponent है ठीक है exponent मलब पावर जैसे 2 की पावर 3 की पावर 2 इस तरीके से आप लिख रहे हो तो यहाँ पर देखो इसको अगर आप solve करते हो तो फिर वही दो तरीके है एक तरीका तो क्या है पहले 2 की पावर 3 कर दिया क्या हो गया 2 की पावर 3? 8 और फिर 8 की पावर 2 करोगे तो क्या answer आएगा 64 18 to 8 क्या होता है 64 दूसरा तरीका क्या है पहले आपने 2 की पावर 3 की पावर 2 कर दिया answer क्या हैगा 9 और फिर आपने 2 की पावर 9 करोगे तो आपका answer क्या हैगा 512 तो दूनों में से कौन सा ठीक है अब आप कहोगे सर ये तो मेरी same ही है exponent की precedence जो है वो same ही है तो जब भी हम precedence जो है वो same होती है मलब जब भी हम same operator ले रहे हैं फिर हम बात करते हैं यहाँ पे associativity की तो याद रखना precedence आपको पता लगी अब associativity के case में याद रखना कि जो आपका exponent है वो right to left है ठीक है और आपका जो assignment है last वाला जो ये assignment है ये भी क्या है right to left है बाकी left to right बस ये फंडा याद रखना बाकी सारे के सारे left to right है आपको लिखने की जूरत ही नहीं है ना आपको रटा मारने की जूरत है बस सिरफ exponent specially python के case में याद रखना काफी बार आता है exponent हमेशे याद रखना right to left है और आपका last में जो assignment है assignment वैसे भी आपको पता ही है जैसे अगर हम ये करती है a is equal to b plus c या b plus is equal to c इस तरीके से अगर मैं करता हूँ जैसे a is equal to b plus is equal to c अगर मैं ये करता हूँ तो यहाँ पर let's suppose a b c k value ले लेता हूँ मैं a की value लेता है लेता है let's see 5 b की value लेता है let's see 2 और c की value लेताथ से 3 तो यहाँ में सबसे पहले आप write वाले को बन्हूँभ बन्हँभ ऺरोगे क्या value आएगी 3 उसके बने b plus is equal to c किया यानि यह आपका एक तरह से B की value क्या है 2 तो 2 plus is equal to मलब आपका जो है वो B और C की value को जोड़ देगा इसको आप क्या लिख सकते हो ना एक तरह से तो आपका B की value क्या है 2 2 plus 3 क्या हो गया 5 यानि A की value जो है वो एक तरह से 5 हमने assign कर दी मलब right to left perform कर रहे हैं तो बस दो ही ऐसे हैं यह आपका और एक आपका exponent जो की right to left है बाकी सारे left to right है करने की जूरती नहीं जो margin question आजाए आप easily solve कर सकते हैं तो पहले precedence के हिसाब से करना और उसके बाद जब आपको लगे कि same ही operator आगे तो आप associativity से इसको solve कर सकते हैं So this is all about the precedence and associativity तो guys वीडियो को जुरूर लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर अगी तक आपने नहीं किया और share भी कर सकते हो बहुत जादा जूरी है सब्सक्राइबर्स Thank you